प्राइम टाइम के स्पॉन्सर हैं स्वागत अदरक लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक।
आदाब, मैं मोहम्मद अमजद अली प्राइम टाइम में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन किराम, आज विमेंस डे है एट मार्च और सारी ख़वातीन को आज पैम्पर किया जाता है, ख़वातीन को मुबारकबाद दी जाती है कि जो है विमेंस डे मुबारक हो। मगर ये जो मुबारकबाद जो देते हैं, हकीकी मानों में मुबारकबाद होनी चाहिए। उनके उनके उनका तहफ़्फ़ुज़ और उनको बराबरी का हक़, ये सारी चीज़ें अगर हम उन्हें प्रोवाइड करेंगे तब जाकर ये हकीकत में मुबारकबाद पेश होगी। तो हमने सोचा आज विमेंस डे के मौके पर हम एक ख़ातून से बात करेंगे। ये ख़ातून हैं जनाबा सैयदा मशकूरा बीबी। ये मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से अरबी में पीएचडी कर रही हैं और इससे कबल इन्होंने कामिल तफसीर जामिया निज़ामिया से किया है। उसके बाद उन्होंने मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से एमए अरबी किया है। उसके बाद ये अब रिसर्च में मसरूफ़ हैं। इसके साथ साथ इन्होंने कुलियातुल बनात में मुअल्लिम का तदरीस का काम अंजाम दिया है। ये टीचर थी वहाँ पर, काफ़ी अरसा इन्होंने पढ़ाया है। तो वहाँ पर जो ख़वातीन आती हैं वो ख़वातीन पढ़ाई के साथ साथ अपने मसाइल उनके साथ शेयर करती हैं। तो उनके जहन में एक ख़याल आया कि क्यों ना ये जो बढ़ते हुए मज़ालिम हैं औरत के ख़िलाफ़, ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है और डाउरी हरासमेंट है, और ये हरासमेंट की वजह से या किसी और वजह से ख़वातीन ख़ुदकशी पर मजबूर हो रही हैं, तो ये ख़ुदकशी की शरह किस तरह से रोकी जाए और फिर शादीशुदा ज़िंदगी को किस तरह से खुशगवार बनाया जाए, इस बारे में इन्होंने सोचना और गौर फ़िक्र करना शुरू किया। तो हम इनसे आज बात करते हैं। मशकूरा साहिबा, आपका BBN CHANNEL पर खैर मकदम है।
जी, जज़ाकुमुल्लाह, शुक्रिया।
जी, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि आप मौलाना आज़ाद रिसर्च, मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रही हैं, तो आपका आपका रिसर्च का टॉपिक क्या है?
जी। मेरा टॉपिक शेर से मुतालिक है, पोइट्री से मुतालिक है। शेर ज़ुहद फ़िल अंदलुस व आलामुहु, ये इसका अरबी में नाम है।
ठीक है।
यानी ज़ाहिदाना शायरी स्पेन की। स्पेन में 800 साल के तवील अरसे तक मुसलमानों ने हुकूमत की थी वहाँ पर। तो वहाँ पर बड़े बड़े सूफिया इकराम और उलमाए दीन का हम ज़िक्र पाते हैं।
हम्म।
उन्होंने शायरी की मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर ज़ुहद में भी उनकी शायरी है, उनके कई दवावीन मौजूद हैं, दीवान मौजूद हैं, तो उससे मुताल्लिक़ मेरी शायरी है।
जी।
उनके जो अहम सरकर्दा शुअरा है, प्रोमिनेंट पोइट्स इन स्पेन।
ठीक है, ठीक है।
जी।
तो माशाअल्लाह आपका टॉपिक शायरी है, ये एक और बात हमारे सामने खुली है।
जी।
शायरी करना कोई मामूली बात नहीं है, कौन सी भी ज़बान में, कोई भी ज़ुबान ले लो, शायरी उसका सबसे ऊंचा दर्जा होता है ज़बान का। तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आप अरबी में बहुत फ्लुएंट होंगी, काफ़ी आप फर्राटे से अरबी बोलती होंगी, क्योंकि आप शायरी में शायरी में पीएचडी कर रही हैं।
जी, जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
तो मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो प्री मैरिज काउंसलिंग का आपके ज़हन में कैसे ख्याल आया?
जी, सबसे पहली बात तो ये है कि इस बारे में कभी मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं इसके बारे में कुछ जानूँगी या पढ़ूँगी या दूसरों को इस जानिब तवज्जो दिलाऊँगी।
हम्म।
तकरीबन 3-4 साल पहले या उससे पहले अ, मेरे ज़हन में ये बात आई और उस वक़्त ये बात मेरे ज़हन में आई जब वक़्तन फ़वक़्तन बाज़ बच्चियाँ मुझसे कॉन्टैक्ट करती, कॉल करती और पूछती कि बाजी हमारी शादी है, आप क्या नसीहत करेंगी? एक उस्ताद की हैसियत से वो ये बात मुझसे पूछती थी, आप क्या नसीहत करेंगी, हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है?
ठीक है। हम्म।
ये एक किस्म है। दूसरी किस्म की वो बच्चियाँ जो बाद में मुझसे कांटेक्ट करती हैं, शादी के मतलब 1-2 महीने बाद या बा, और बाद में भी जब थोड़े से ताल्लुकात में ख़राबी हो जाती, सास ससुर के साथ या फिर शौहर के साथ या ननद के साथ, तो वो डिप्रेशन का थोड़ा शिकार होने लगती और पूछती कि क्या करें, या तो कभी वज़ीफ़े का पूछती या कभी उसका हल निकालना चाहती थी शरई एतबार से।
जिसको मसाइल का सामना है। ठीक। हम्म। हम्म। ओके।
तो मैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह किसी हद तक मेरी थोड़ी बहुत इस मसले में जो मेरी मालूमात थी, मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अज़वाज मुतहरात की ज़िंदगी के बारे में जो पढ़ा था रज़ी अल्लाहु अन्हुन्ना, तो उसके बारे में बताती थी कि उनकी शादीशुदा ज़िंदगी ऐसी थी, उनके ये अखलाक थे, वो इस तरह बरतते थे, हमें ऐसा करना चाहिए, सब्र करना चाहिए, फिर नरमी के साथ बात अपनी पेश करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये सब बातें मैं उनको समझाती थी, लेकिन बाज़ बातें ज़रूर ऐसी थी जो अ, मेरी समझ में नहीं आती थी।
ठीक है। हम्म।
मतलब उसका कोई इल्मी, साइंटिफिक और मुदल्लल जवाब मैं नहीं दे सकती थी। तो जब मुझे समझ में आया कि मुझे इस टॉपिक पे पढ़ना चाहिए, मैं इस पे search करी, अल्हम्दुलिल्लाह कई किताबें मुझे मिली ऑनलाइन।
हम्म। हम्म।
वैसे तो हार्ड कॉपीज़ भी मेरे पास बाज़ मौजूद हैं घर में, हमारी लाइब्रेरी में, और बतौर ख़ास मुझे अरबी ज़बान में बहुत सारी किताबें इस पे मिली।
हम्म। जी।
अरबी ज़बान में किताबें मिली, जो बाज़ किताबें तो ऐसी है जो हुकूमत की जानिब से छापी गई हैं।
हुकूमती लेवल पे।
कौन-सी हुकूमत?
गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने ये इसकी ज़िम्मेदारी ली है। उम उम, मेरा ख़्याल है वो किताब जिसकी मैं बात कर रही हूँ मिस्र की है वो।
मिस्र की, ठीक है।
बहुत सारी बहुत सारी अरबी किताबें हैं मेरे पास, अगर मौका मिला तो मैं उनका भी ज़िक्र कर सकती हूँ और उर्दू में भी बाज़ किताबें मिली मुझे, उसमें से एक मुख़्तसर रिसाला है जो मुबारकपुर में एक मदरसा है जामिया अशरफ़िया, उसके बानी ने लिखी, बहुत छोटा-सा है 65 सफ़े का, मगर बहुत उम्दा रिसाला है, फ़ायदेमंद है।
जी। ओके।
तो उस वक़्त मेरे ज़हन में सबसे पहले ये बात आई कि अ, ये काम करना चाहिए और एक दूसरी अहम बात दूसरी अहम बात अ, मैं मेरे वालिद मोहतरम से ये बात सुनती थी कि वो अपने अ अ लोगों से मतलब जो उनसे कॉन्टैक्ट में रहते हैं या उनके बाद शागिर्द हैं, उनसे ये बात बोलते थे, तो वो डायरेक्ट मुझसे ये बात नहीं कर रहे थे, मेरी उनसे ये बात नहीं हुई।
ओके। हुँ। हुँ। जी। ठीक है।
लेकिन मैं सुनती थी कि वो बोलते थे कि अ, उम, फलाँ साहब आप ये काम करिए, बच्चियों की उम, के लिए बच्चों के लिए अलग-अलग हम क्लासेस चलाएँगे, ऐसा सेंटर बनाएँगे, ये करेंगे। लेकिन वो काम अ, मारज़ वुजूद में नहीं आया, वो काम नहीं हो सका। लेकिन अब एक मौका ऐसा आया कि जो वाक़या हुआ खुदकुशी का वाक़या हुआ बतौर ख़ास, एक फिर एक के बाद दीगर वाक़यात हो रहे हैं और कत्ल के जी, जी, उसके फ़ौरी बाद औरंगाबाद का भी एक वा वाक़या पेश आया।
एक और वाक़या भी पेश आया उसके बाद। हुँ, जी।
तो उस वजह से वालिद साहब ने ये सोचा कि हम अस अ, अल अस्माउल हुस्ना ट्रस्ट की जानिब से एक सेमिनार करेंगे अ, इल्मी सेमिनार उन्होंने मुनअक़िद किया और उसका मौज़ू ये रखा कि शादी-ब्याह की तक़ारीब, शादी-ब्याह के मसाइल और अहले तरीक़त की ज़िम्मेदारियाँ।
ठीक है।
जो अ, जो बुज़ुर्ग है, सूफ़ी है या पीर है या आलिम है, तो उनसे बहुत सारे लोग मिलते हैं, उनके हाशिए में होते हैं, उनकी मजलिसों में बैठते हैं, तो अ, उन तक हम ये बात आसानी से पहुँचा सकते हैं कि वो इन मसाइल में कैसे अ, इन मसाइल को कैसे हल करें।
हुँ। हुँ। ठीक है।
जी।
तो आपने आपने अरबी अ, किताबों का मुशाहिदा किया मुताला किया है और इससे आपको काफ़ी मालूमात हासिल हो गई है।
जी, जी, बिल्-
तो इंशाअल्लाह आप काउंसलिंग तो कर पाएँगे। अब मैं ये जानना चाहूँगा जी।
जी, एक बात एक बात कि उन किताबों के बारे में मैं बताना चाहूँगी कि मुझे चूँकि ज़रा इसका शौक हो गया था, ये पढ़ेंगे इसके बारे में और थोड़ा और थोड़ा चूँकि मैं रिसर्चर भी हूँ, जैसा मैं मेरे टॉपिक पे अ, पढ़ती हूँ तो वही मिज़ाज थोड़ा-सा पीएचडी रिसर्च स्कॉलर का बन जाता है।
हुँ।
तो मैं उसके बारे में पढ़ी, तो मुझे ये समझ में आया कि ज़्यादातर किताबें जो इस मौज़ू पे लिखी हुई हैं, वो अ, पोस्ट मैरिज काउंसलिंग की है, बाद की है वो।
जी। हुँ। हुँ।
प्री मैरिज काउंसलिंग की बहुत थोड़ी किताबें हैं, 2-4 किताबें हैं, उसमें से बतौर ख़ास अ, मोहम्मद मेहदी इस्तांबुली की किताब है अ, तुहफ़तुज़ ज़िवाज है उसका नाम, 2 नाम है एक किताब के।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
अल हयात अज़-ज़ौजिया सईदा भी है उसका नाम।
हुँ।
तो अ, इस जैसी 2-4 किताबें मिली मुझे जो प्री मैरिज काउंसलिंग से मुताल्लिक़ है।
अच्छा। अच्छा, ओके।
जी।
तो मैं ये जानना चाहूँगा जिस तरह से कौन-सी भी तालीम हासिल करना एक बात है, तालीम को आगे करना दूसरी बात है। तो आपने मुताला किया है, काफ़ी मुफ़ीद मालूमात आपको हासिल हो गई है।
जी।
अब क्या ये एक्सपर्टीज़ भी आपने हासिल किया है कि इस तालीम को जो है रेसिपिएंट्स तक पहुँचा सकें इफ़ेक्टिवली?
जी। अच्छा।
जी अ, पहला मेरा मकसद यही था ये पढ़ने का, इन किताबों को देखने का मेरा मकसद यही था कि उन बच्चियों तक मेरी बात सही तरीके से पहुँच सके, वो जो मसला अपना हल कराना चाहती है, सही तरीके से मैं उन उनके मसाइल को हल कर सकूँ।
हम्म। हम्म।
इसी वजह से मैंने क्या किया कि जब कभी कोई मुझसे कॉन्टैक्ट करती तो मैंने क्या किया कि जो ख़ास किताबें हैं मेरे नज़दीक, 2-4 किताबें, उन किताबों को मैं पीडीएफ उनके पास सेंड कर देती हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
उनको अ, मतलब एक कॉल में या फिर मुलाकात में मैं उनसे थोड़ी बातें बता दिया करती थी कि ये-ये अहम बातें हैं, मेरी मेरा जो मुताला है उसका निचोड़ है। अगरचे हम ये बात बुरी समझते कि प्री मैरिज काउंसलिंग पे गुफ्तगू करें, बात करें, बहुत बुरा या मायूब समझा जाता है कि अरे इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लेकिन ज़रूरत उसकी है।
हम्म। हम्म।
उस ज़रूरत को समझते हुए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अ, ये काम किया और उन तक किताबें भी पहुँचाती हूँ।
हम्म।
लेकिन मुझे ये समझ में आता है कि सिर्फ़ किताबों के ज़रिए हम ये बात आगे नहीं पहुँचा सकते।
हम्म।
ये जो हमारा अ, जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं उसमें ज़बानी काउंसलिंग ऑनलाइन हो या ऑफ़लाइन हो, इसका एहतमाम करना बहुत ज़रूरी है।
ठीक।
इंशाअल्लाह ताला अल अस्माउल हुस्ना ट्रस्ट इसका इंतज़ाम करने की अ, कोशिश कर रहा है।
ओके, ओके, बहुत बेहतरीन है।
जी।
तो ये किस तरह से आप ये काम को आगे बढ़ाना चाहेंगे? क्या क्या प्लान है आपका?
और जामिअतुल मोमिनात के जो फाउंडर है डॉक्टर हाफिज़ मस्तान अली निज़ामी साहब, उन्होंने कहा कि वो इस काम में हमारा साथ देंगे अल अस्माउल हुस्ना रिसर्च सेंटर का। और उन्होंने कहा कि जगह अगर औरतों की क्लासेस के लिए अ, आप चाहते हैं तो हमारा मदरसा जामिअतुल मोमिनात हम आपको देंगे इस काम के लिए और टीचर्स की ट्रेनिंग भी वहाँ पर आप कर सकते हैं।
जी। ठीक है, ठीक है।
जी।
किन किन उमूर पर जो है रोशनी डाली जाएगी काउंसलिंग में, ज़रा उस बारे में बताइए।
जी, जी। एक सेकेंड।
ओके।
जी। अ, पहली बात तो ये है कि प्री मैरिज काउंसलिंग क्या चीज़ है, इस बात को मैंने वहाँ पर रखा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होता कि ये चीज़ होती क्या है।
ठीक है।
अगरचे कि वो उसको समझते भी हैं, उस पे काम भी करते हैं, दूसरों की मदद भी करते होंगे, लेकिन उन्हें मालूम नहीं है।
ठीक है।
तो प्री मैरिज काउंसलिंग ये है कि ये एक किस्म की बातचीत है, मुशावरत है, जो निकाह से पहले लड़का और लड़की दोनों के साथ बातचीत की जाती है और उनसे चंद सवालात किए जाते हैं कि आप निकाह का मतलब क्या समझते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें होती है, उसके बारे में उनसे सवाल किया जाता है और उनसे तवक्कुआत उनकी पूछी जाती हैं और उनके मक़ासिद क्या है वो भी मालूम हो जाते हैं कि निकाह के बाद ऐसा होगा।
अच्छा। हम्म। हम्म। ठीक है। बिल्कुल।
अब जैसे बच्चियों के ज़हन में होता है कि शादी हो गई तो बस मतलब हवा में उड़ने लगते हैं, हम ऐसे हो जाएँगे, वो हो जाएगा, ये हो जाएगा, मतलब जाने के बाद में कुछ भी नहीं रहता। लेकिन तो बहुत ज़्यादा तवक्कुआत जी, बहुत ज़्यादा तवक्कुआत होने की वजह से क्या होता है, जब सामने कुछ भी नहीं दिखता तो एकदम अ, हवा निकल जाती, परेशान हो जाती।
रोमांटिक वर्ल्ड में चली जाती हैं। बिल्कुल। ठीक, ठीक।
तो उनकी तवक्कुआत और उनके जो एम है ना निकाह को लेके, उनके बारे में सवाल किया जाता है, ये होता है इसमें।
हम्म।
उसके अलावा अब शरई प्री मैरिज काउंसलिंग क्या होती है शरई एतबार से, ये इस्लाम के नुक़्ते नज़र से।
ओके।
इसमें ये होता है कि उन्हें बताया जाता है कि निकाह में क्या हलाल है, क्या हराम है, जायज़ क्या है, नाजायज़ क्या है, पाकी के क्या मसाइल हैं और एक दूसरे के हुकूक क्या है, एक दूसरे की ज़िम्मेदारियाँ क्या है।
बिल्कुल। हुँ। हुँ।
आमतौर पे ख़वातीन को ये समझा जा, समझाया जाता है कि आपकी ये ज़िम्मेदारी है, ये ज़िम्मेदारी है, ऐसा करना है, ऐसा करना है, लेकिन लड़कों को नहीं समझाया जाता।
ठीक।
और और ये समझा जाता है कि लड़कों को मालूम होता है, उनको प्री मैरिज काउंसलिंग की ज़रूरत भी नहीं है, ये समझा जाता है।
ओके। हुँ।
तो हर दो के लिए ज़रूरी है कि दोनों की प्री मैरिज काउंसलिंग की जाए।
ठीक है। ओके, ओके।
जी।
तो अब ऐसे लड़का-लड़की जो प्री मैरिज काउंसलिंग के लिए तैयार नहीं होंगे, उनके लिए क्या होगा?
और जी। उनके लिए जैसा कि कल एक मक़ाला निगार ने कहा, उन्होंने बहुत अच्छी बात की, सब लोगों ने उसे कबूल भी किया, महसूस उन्होंने कहा कि ये काम हुकूमती सतह पे होना चाहिए।
हुँ।
ये काम अगर हुकूमती सतह पे होगा और उन्हें निकाह से क़ब्ल सर्टिफ़िकेट का इजरा किया जाएगा कि ये निकाह के बारे में ये सब बातें जानते हैं, हुकूक और ज़िम्मेदारियाँ जानते हैं, एक अच्छे बाअख़लाक़ इंसान के की तरह ये रहना जानते हैं, उसके बाद वो इससे मसरूर भी होंगे और मजबूर भी होंगे।
हुँ। हुँ।
उन्हें मजबूरन ये काम करना होगा।
हुँ। तो बाकायदा बाकायदा शरई काउंसलिंग को इंस्टीट्यूशनलाइज़ किया जाएगा।
जी। जी, बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला।
जी, ओके, ठीक है।
जी, वालिद साहब का यही कहना है और उनकी एक बहुत सालों से ख़्वाहिश थी उनकी इंशाअल्लाह ताला अब उसको बरोए कार लाएँगे इंशाअल्लाह।
तो इसका मतलब ये हुआ कि हर निकाह करने वाले जोड़े को ये कंपल्सरी है कि वो अ, प्री मैरिज शरई काउंसलिंग अटेंड करें।
जी। जी, जी। बैत की ये 4 किस्में हैं।
हुँ।
जैसे कोई काफ़िर था और मुसलमान हो गया तो उससे बैत ली हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम में उनको दाखिल कर लेते थे, ये एक बैत होती थी। और एक बैत है जिसका कुरान मजीद में ज़िक्र है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपके पास मोमिन औरतें आएँ और इस बात पर वो बैत करें कि वो चोरी नहीं करेंगी, बदकारी नहीं करेंगी और ये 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 काम 8 चीज़ों को गिनाया गया और बच्चों का कत्ल नहीं करेंगे लेकिन यानी पैदा होने से पहले ये सब चीज़ों की बैत थी।
हुँ। हुँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुँ। ठीक है। हुँ। हुँ। अबॉर्शन। हुँ।
तो जी, तो वालिद साहब ने कहा कि अहले तरीक़त जो है, जो पीर है, जो आलिम है, उनके पास लोग आते हैं, वो बैत के वक़्त इन बातों को भी शामिल करें, औरतों से इन बातों पे बैत लें।
ओके। ठीक है।
तो प्री मैरिज शरई प्री मैरिज काउंसलिंग में ये बैत भी शामिल हो जाती है।
अच्छा, ओके, ओके।
जी।
बहुत अच्छे, बड़ी खुशी हुई आपसे बात करके। हमारे प्रोग्राम में अ, शिरकत करने का बेहद शुक्रिया।
जी, अभी एक एक अहम पॉइंट कल के मक़ाले का अगर आप इजाज़त दें तो मैं यहाँ पर शेयर करूँगी।
जी, जी।
यही बताना चाह रही थी कि जो बच्चियों की बातें होती है मुझ तक पहुँची, उसको सुनकर मुझे ऐसा लगा कि निकाह से पहले जब दोनों की अलग-अलग काउंसलिंग हो जाए, तो फाइनल एक काउंसलिंग होनी चाहिए जिसमें दोनों भी मौजूद हों, दोनों मौजूद हों और जो ट्रेनर है वो दोनों से अलहदा-अलहदा सवाल करे, इससे भी वही सवाल करे, इससे भी करे।
हुँ। अच्छा। ओके। ओके। हुँ।
तो वो सवाल जो होंगे इस किस्म के सवाल है,
हुँ।
जब ये सवाल करेंगे तो दोनों को एक-दूसरे के अख़लाक़ व किरदार का भी एक हद तक पता चलेगा, कम्युनिकेशन स्किल्स का पता चलेगा और उनके ख़ानदानी बैकग्राउंड का भी पता चलेगा। उनसे सवाल ये किया जाना चाहिए, उनके अक़ाइद और नज़रियात क्या हैं? क्योंकि इस पे बाद में लड़ाइयाँ होती हैं, पहले ही रफ़ा हो जाना चाहिए।
ठीक है, बिल्कुल।
दूसरा, समाजी और अ, अख़लाक़ी अक़दार क्या है?
हुँ।
वैल्यूज़ के बारे में बात की जानी चाहिए और माली और मआशी वसाइल भी क्या हैं और मसाइल क्या हैं? क्या प्रॉब्लम है उनको और सोर्स क्या है इनकम की?
ठीक। राइट।
और शादी में राइज रसूमात क्या है? इसके बारे में भी बात हो उनके घर में अलग है, हमारे घर में अलग है। अब इन्हों बोलते हैं कि नहीं भई हमारे पास तो ऐसा था, आप नहीं करे।
हुँ।
उन्होंने बोलते हैं हमको मालूम ही नहीं था आपके पास ये रस्म है, वहाँ पे लड़ाई होती है।
ठीक है।
और एक 4 पॉइंट और है और मोहब्बत का क्या मफ़हूम है?
हुँ, ओके। जी।
मोहब्बत का उल्टा-पुल्टा मफ़हूम दिमाग में बिठा दिया और मोहब्बत में जान दे दे रहे हैं।
ओके।
ये भी ये बात भी उनको वाज़ेह करना चाहिए।
बिल्कुल।
मोहब्बत का मफ़हूम क्या है?
हुँ।
इज़्दिवाजी ताल्लुक़ का मतलब क्या है? आपस आपसी ताल्लुकात का मतलब क्या है? और ईमानी और रूहानी पहलू क्या है इम इसका?
हुँ।
फिर निकाह के मकसद क्या है और तक़ाज़े क्या है? औलाद की अहमियत है या नहीं है आपके पास? ये भी उन दोनों से पूछेंगे।
ठीक।
बाद में फिर अ, परेशानी ना हो।
हुँ।
उसके बाद आइली ज़िम्मेदारियाँ क्या है?
राइट। हुँ।
ससुराली रिश्तेदारों के साथ रहन-सहन के बारे में भी पूछा जाएगा। फिर मामलात को सुलझाने की जो सलाहियत है, डिसीज़न मेकिंग उसके बारे में भी, गुस्से के वक़्त वो खुद को काबू कैसे करते हैं, उसके बारे में और आखिरी अहम बात आपस में कितना वक़्त गुज़ारेंगे, फ़ोन फ़ोन की वजह से हो या फिर मीटिंग्स की वजह से हो या फिर अपनी अ, कारोबार की वजह से हो, टाइम कम देने की वजह से भी लड़ाइयाँ होती हैं, तो ये पॉइंट पे भी बात की जाएगी और जब दोनों दोनों मुलाज़िम हों, दोनों भी काम करने वाले हों, तो उस वक़्त इसकी अहमियत और ज़्यादा बढ़ जाती है।
राइट। ठीक।
तो ये पॉइंट्स पे अ, फाइनल जो काउंसलिंग होंगी, इसमें उनसे सवालात किए जाने चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपने शामिल किए हैं, ख़ास तौर पे मोहब्बत का मतलब क्या है, ये बहुत सारे लोग नहीं जानते।
जी। जी। जी।
ये ये बेजा की मोहब्बत में गिरफ़्तार होके ख़ुदकुशी, हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनके बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते।
जी।
ज़िंदगी किस लिए दी गई है अ, ये उन्हें पता नहीं है।
जी। इस
और और ख़ास तौर पे ये रस्म-व-रिवाज है, ये बेजा रस्म-व-रिवाज जिसकी वजह से भी इख़्तिलाफ़ात होते हैं और फिर जी।
और अ जी।
कुछ बताना चाह रहे
नहीं, जब ये प्री मैरिज काउंसलिंग होंगी तो अ, मोहब्बत भी ढंग की होगी, आपस में एतमाद भी होगा, भरोसा भी होगा, एक एक-दूसरे से झूठ भी नहीं बोलेंगे, अख़लाक़ी अक़दार को भी अपनाएँगे।
बिल्कुल।
ये फ़ायदे होंगे उसके।
ठीक।
जी।
ठीक है। बेहद शुक्रिया अ, प्रोग्राम में शामिल होने का।
जी।
तो नाज़रीन ये थी अ, Syeda Mashkura Bibi, इन्होंने अ, मैरिज काउंसलिंग से प्री मैरिज शरई काउंसलिंग सेंटर के अ, क़याम के ताल्लुक़ से ज़ोर दिया है। इससे जो है क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो इन्होंने गिनाए हैं। बहुत अच्छे अंदाज़ में इन्होंने बताया है। अब देखना यह है कि आगे इसको किस तरह से अमली जामा पहनाया जाएगा और किस तरह से अवाम इस्तिफ़ादा करेगी और शादीशुदा ज़िंदगी के इख्तिलाफ़ात ख़त्म होंगे, ख़ुदकुशियों का सिलसिला ख़त्म होगा। अगले एपिसोड तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। शब बख़ैर।